बात सामुद्रिक शास्त्र की, सामुद्रिक शास्त्र में कल हमने बात की थी भाग रेखा के बारे में, आज हम बात करेंगे जीवन रेखा के बारे में, सामुद्रिक शास्त्र के हस्तरेखा ज्यान के अंतरगत जीवन रेखा का बहुत ही एहम मानिका थी, क्योंकि इसी रेख जीवन रेखा अंगुठे और तर्जनी के मद्ध से निकलती हुई हथेली के निशले भाग यानि मनिवन्द तक आती है एक साफ सुत्री जीवन रेखा अच्छे जीवन का संकेत देती है वहीं टूटी-फूटी या बीश में से कटी हुई रेखा के अलावा रेखा पर गोल आकरतिक अच्छन शुब संकेत नहीं देता है कहते हैं जितनी बड़ी और साफ सुत्री रेखा होती है व्यक्ति की उम्र भी उतनी ही होती है सामुद्रिक शास्त्र में कल हम बात करेंगे मस्तिश्क रेखा के बारे